जी, welcome back, assalamualaikum, कैसे हैं आप सब? आज हमारी javascript की series का पांचवा lecture है और इसमें हम बात करेंगे loops के बारे में loops हमारी coding को बहुत ज़्यादा आसान कर देती हैं किस तरीके से करती हैं उसके बारे में बात करते हैं for example, अगर मैं आप से कहूँ कि मुझे पहले पांच integers का sum निकाल कर दें तो आप बढ़ी आसानी से मों निकाल सकते हैं किस तरह से निकाल सकते हैं? आएए देखते हैं यहाँ पर मैंने एक file बना रखिया index.html की और यहाँ पर जैसे ही मैं exclamation mark डालता हूँ तो मेरे पास दो option आ रहे हैं first वाले को जैसे ही मैं select करता हूँ तो visual studio ने by default मुझे कुछ code दे दिया जोसे मुझे लिखने की जरूरत नहीं पड़ी अब यहाँ पर आपने क्या करना है? हमें एक और file चाहिए javascript की तो इसके लिए मैंने पहले से file create कर रखिये first.js इसे मैं click करता हूँ अब हमारा दूसरा काम क्या होता है? कि हमें अपनी javascript की file को link करना होता है HTML के अंदर तो इसके लिए हम body के tag में जाते हैं और यहाँ पर script का use करते हैं और इसके अंदर हम source देते हैं और source में अपनी file का नाम लिखते हैं उसके बाद control प्लस S करते हैं और इससे क्या होता है? हमारी जो file है javascript की वो link हो चुकी है हमारी HTML के अंदर तो मैंने आप से कहा कि मुझे पहले 5 integers का sum निकाल कर दें तो आपने क्या करने है simple let say एक variable बनाना है sum और उसके अंदर आपने बड़ी आसानी से 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 हमारी जो integers हैं वो 1 से शुरू होते हैं और up to spawn जाते हैं तो मैंने आप से कहा कि पहले 5 integers का sum निकाल कर दें तो इसके लिए आपने क्या करने है 1 प्लस 2 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 और यह आपका answer जो है वो store हो चुग है sum के अंदर इसे दिखाने के लिए हम simple console का use करते है console.log का console.log और इसके अंदर हम उस variable का नाम लिख रहेते हैं जिसमें value पड़ी है हम इसे save करते हैं अब हमारी जो javascript का output है वो यहाँ पर नहीं बलके console में होते हैं तो हम वहाँ चलते हैं सबसे पहले आपने right click करने के बाद inspect करना है और सीधा जाना है आपने console में तो यहाँ पर देखें मैं जैसे इसे refresh करता हूँ तो हमारे पस answer आ रहा है 15 तो अब अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे पहले 10 integers का sum निकाल कर दो तो आपने क्या करने है 1 plus 2 plus 3 up to 1 10 आपसे मैं कहूँ कि पहले 50 integers का sum निकाल कर दो तो हो सकते हैं आप वो भी कर लें थोड़ी मेहनत करके 1 plus 2 up to 1 50 तक लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे पहले 1000 integers का sum निकाल कर दें तो आप कहेंगे ये हो तो सकता है लेकिन manual करने में हमें काफी ज़्यादा वक्त लगेगा और अगर वक्त ही लगना है तो code सीखने का क्या फाइदा तो यहाँ पर हम इस्तिमार करतें loops loop क्या करते है हमारे काम को बहुत ज्यादा आसान कर देती है बहुत ज्यादा फस्ट कर देती है loop के अंदर हम किसी भी block of code को बार-बार execute कर रहे होते है और जितनी बार हम execute करना चाहिए वो हम पेy depend होता है for loop for loop के अंदर हमारे पास क्या आओए simple, पहले हम एक keyword लिखते है for का, उसके बार हमारे पास तीन expressions होते हैं, जब यह practical करेंगे तो मैं आपको बता रहा हूँगा, इन expressions में हम क्या क्या लिखते हैं, और वो किस तरह से काम करते हैं, और उसके बार हमारे पास एक block of code होते हैं, जो कि बार बार iterate कर रहा होते हैं, बार इसमें फिलहाल के लिए zero store है, यह अच्छी practice होती है कि जब आप variable को declare करें तो उसमें कोई नो कोई value store करा दे, word ना by default उसमें कोई नो कोई value आ जाती है, जिसे हम garbage value कहते हैं, तो इसलिए मैंने इसके अंदर zero store कर दिया, अब यहाँ पर हम for loop को use करेंगे, simple पहले हम keyword लिखते होते हैं, j और k, यह तीन को हम loop के लिए use कर रहे होते हैं, और इसे हम initialize कर देते हैं with the value of 1, अब यह मेरा i है, यह मेरी repetition होगी कि कितनी बार मेरा loop जो है execute करेगा, वो depend करेगा इस i की value के उपर, उसके बार आपने semi color लगा रहे हैं, और मुझे condition लगानी है, मतला मैं कहता हू i की value 1 है, तो जब तक i की value 10 नहीं हो जाती, तब तक मेरा loop है, वो काम करता रहेगा, और साथ में i की value में increment करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर यह जो plus plus का operator है, यह increment के लिए use होता है, मतलब जब भी एक loop खतम होगी, i की value में एक का इजाफा हो जाएगा, अभी 1 है, जैसे ही एक loop clear होगा, इसकी value 2 हो जाएगी, फिर जैसे ही second loop clear होगा, इसकी value 3 हो जाएगी, तो इसकी value में इजाफा होता रहेगा एक एक का, उसके बाद हम शुरू करते हैं अपनी curly bracket, और याद रहे कि आपने इस small bracket के बाद आपने semi colon use नहीं करना, अब इसके अंदर हम block of code लिखते ह यहाँ पर मैं एक variable बना देता हूँ, sum जो के हमने पहले बना रखा है, और मैं कहता हूँ, sum के अंदर sum plus i, अब ये काम किस तरह से करेगा, देखें, i की value 1 है, जैसे हम अंदर आएंगे, तो ये 1 जो है, वो sum के साथ add होगा, sum की value पहले क्या थी, 0, 0 plus 1, answer sum के अंदर 1 store हो जा 3, इस तरह से हमारा look जो है, वो चलता रहेगा, और जब loop end होगा, हम बाहर निकलेंगे, look की body से, तो sum के अंदर वो value आ चुकी होगी, तो हम console के use करेंगे, console.log, और यहाँ पर हम sum को output में दिखा देंगे, इसे save करतें, यहाँ पर जैसे हमने refresh किया, अब हमारे पास answer आ रहा ह सिंपल इसे save करेंगे, अब के बार refresh करता हूँ, तो यहाँ पर देखें, मेरे पास पहले 100 integers का sum आ रहा है, तो इस तरह से हमारी जो coding life है, वो बहुत ज्यादा आसान हो जाती है, हमारी बहुत lengthy-lengthy जो programs होते हैं, वो बहुत आसानी से चल रहे होते हैं, और बहुत कम वक्त म होते हैं, चले अब एक काम करते हैं, हम फार लूप को यूज करते हुए, एक चोटा सा project बनाते हैं, माल लीजिए हम एक ऐसी website create करनी है, जहां पर बच्ची आकर mathematics सीख सकें, tables सीख सकें, जैसे हमने बच्पन में पढ़े थे, 2-1-2, 2-2-4, तो इस type के, तो इसके लिए हमने इसे चला कर देखते हैं, फिर हम यूजर से वैल्यू लेंगे, तो यहां पर मैं एक variable बनाता हूँ, well, और उसके अंदर मैं value दे देता हूँ, 2, कि मैं 2 का table बना रहा हूँ, फिलहाल के लिए, अब यहां पर for loop का use करेंगे, सबसे पहले हमारा let I variable create करेंगे, और उसे मैं value द चाते हैं, कि I के अंदर increment भी होता रहा है, साथ के साथ, फिर curly bracket और इसके अंदर code लिखेंगे, मैं यहां पर console का use करूँगा, console.log, अब यहां पर सबसे पहले मुझे वह value लिखनी है, जो के मैंने दी है, मैंने यहां पर two दी है, तो मेरा two जो है, वह well के अंदर store है, तो यह present करेगा multiplication के निशान को, उसके बाद again comma और यहां पर मेरी I की value होगी, जब यह output आएगा तो मैं आपको समझाओंगा कि मैंने I यहां पर use क्यों किया है, और उसके बाद हमारे पास एक equal to का sign आजाते है, तो वो हम लगा देते हैं यहां पर, और फिर हमारे पास एक answer आजाते इसे terminate करते हैं, save करते हैं, देखें जैसे हमने इसे refresh किया तो हमारे पास table आ चुका है, तो पहले मैंने well लिखा था, तो well के अंदर value थी 2, तो सारी के सारी 2 आ रही है, यहां पर मेरे I की value है, तो पहली loop पे हमारा I 1 था, second loop पे हमारी I की value में एक का increment हो चुका तो वो 2 है, उसके लिए हमने क्या करना होता है, हमने prompt का use करना होता है, अब मैंने आप से कहा था कि prompt का use करते हो, हम जो कुछ भी user से लेते हैं, वो एक string होता है, हमें क्या चाहिए हमें integer चाहिए, तो हम एक function का use करेंगे, which is purse int, यह क्या करते है, जो कुछ हम user से लेंगे, वो int में होगा तो simple इसी के अंदर हम अब prompt का use करेंगे और prompt में कुछ message शो कराएंगे for example मैं set करता हूँ enter a number जिससे user को idea होगा कि उसने करना क्या है यहाँ पर हमने इसे double quotation के अंदर लिखने वढ़ने यह गलत हो जाएगा semi column इसे save करते हैं अब जैसी refresh करते हैं तो यहाँ पर देखे हमारे पास एक pop-up सा show हो रहा है हमने value देनी है for example यहाँ पर मैं 5 enter करता हूँ और जैसी हम इसे enter करते हैं तो हमारे पास देखे 5 का table वो आ चुका है मतलब जो काम for loop करती है वही काम while loop करती है बस syntax different है यहाँ पर देखे हैं सबसे पहले हमारे पास keyword है while उसके बाद हम condition दे रहे होते हैं for loop में क्या था हम एक variable बना रहे थे उसे condition दे रहे थे और फिर उसमें increment भी कर रहे थे यहाँ पर सिर्फ condition दे रहे हैं बाकि जो increment है वो body के अंदर कर रहे होते हैं इससे practical करके देखते हैं चले जो का हमने यहाँ पर किया है इसी project को अब हम while के अंदर use करते हैं तो देखते हैं कि यह किस तरह से काम करते हैं simple इसे यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ पर while कर यूज करते हैं यहाँ पर हम लिखते हैं while जो के हमारा keyword है और इसके अंदर हमने condition लगानी है मतलब condition बताएगी कि हमारा loop कितनी बार iterate होगा अब यहाँ पर मैं सबसे पहले ना जिस variable को इसके अंदर use करने वाला हूं उसे में बाहर declare कर देता हूं तो यहाँ पर हम i declare करेंगे और से value में देता हूं 1 अब इस ही i को हम इसके अंदर use कर देंगे अब मैं कहता हूं कि मेरा i जो है जब तक वो less than equal to 10 नहीं हो जाता तब तक loop चलना चाहिए और फिर शुरू होती है loop की body तो simple वही code हमने इसमें लिख देना है हमने लिखा था console को use करते होगे वही करते console.log और यहाँ पर हमारी value जो है वह well में है तो यहाँ पर सबसे पहले मैं well लिखूंगा कॉमा और फिर हमें एक sign चाहिए multiplication का यहाँ पर मैं x use कर रहा हूं फिर मुझे value चाहिए जो के मेरे i में store है और again मुझे एक चाहिए equal to का sign और फिर से कॉमा और मुझे multiply कर देना है i को और well को well multiply by i i उसके बाद हमने क्या करना है हमने i की value में एक के increment करना है तो for loop में तो हम उसी जगा कर रहे थे यहाँ पर हम body के अंदर करेंगे तो मैं i के अंदर एक के increment करता जाता हूं increment operator को use करते हूं इसे save करते आपके बार अगर मैं refresh कर रहो तो मेरे पास answer आता है मैं यहाँ पर 45 set करता हूं और जैसे अंदर करता हूं तो यहाँ पर मेरे पास 45 का table आ चुका है तो इस तरह से हमारा काम for में भी इसी तरह से हो रहा था while में भी उसी तरह से हो रहा है सिर्फ syntax change हो चुका है बाकी दोनों से हम जो काम करना चाहें वो कर सकते हैं उसके बाद तीसरे नमबर पर हमारे पास do while loop इससे भी वही काम हो रहा होता है लेकिन थोड़ा सा यह different होता है हमारे जो do while loop होती है यह कम से कम एक बार लाजमी execute होती है किस तरह से हम practical करके देखते हैं यहाँ पर अगर मैं condition को wrong कर दूँ मतलब हमने कहा रखा है कि I की value अगर less than equal to 10 है तब तो यह चलनी चाहिए loop otherwise नहीं चलनी चाहिए तो मैं I की value को increase कर देता हूँ 12 कर देता हूँ अब अगर मैं इस loop को चलाना चाहूँ तो देखें क्या होता है यहाँ पर मैं कोई value set करता हूँ फर्जर पर मैं 3 लिख देता हूँ और जैसे अंटर करता हूँ तो यहाँ पर देखें मेरे पास कोई answer show नहीं हो रहा क्योंकि मेरे जो condition है वो false हो चुकी है condition true होगी तब ही loop चलेगा otherwise नहीं चलेगा लेकिन हमाले पर जो do while loop होती है उसके अंदर condition false भी हो तब भी एक बार loop लाजमी चलता है किस तरह से हम वो करके दिखाते हैं आपको तो यही कोड हम उसमें भी लिख रहे होंगे और यहाँ पर हम while के जगर do लिखते हैं अब यहाँ पर आपने क्या करना है while के बाद आपने यहाँ पर एक semi colon लाजमी लगाना है वरना यह error देगा अब यहाँ पर मैं एक काम करता हूं कि मेरी जो value है फिलहाल के लिए उसे false ही रहने देता हूं तो यहाँ पर इसे throw ठीक करते हैं मैं इसे again one कर देता हूं और दुबारा से हमारे पास वही output आएगा जो के for और while के साथ आ रहा था यहाँ पर अब के बार मैं 34 लिखता हूं और जैसे enter करता हूं तो यहाँ पर देखे मेरे पास वही answer आ रहा है क्योंकि हमने address नहीं पड़े हैं हमने maps नहीं पड़े लेकिन हम string पड़ चुके हैं तो हम इसे उस पर apply करके देखेंगे इसका syntax बहुत असान सा है सबसे पहले हमने keyword लिकने होता है for और फिर यहाँ पर हमारे पास एक value आ जाती है और फिर of यह भी हमारे keyword है और साथ में उस variable का नाम आ जाता है जिसमें हमारी string store है और इस well के अंदर ना हमारे string का एक एक character जो है वो store होता जाता है किस तरह से होता ह करके देखते हैं सबसे पहले हम इसे erase करते हैं और यहाँ पर मैं एक variable बनाता हूं str के नाम से और इसके अंदर कोई string store करा रहता हूं double codation के अंदर आप जो भी कुछ लिखते हैं वो आपके string होती है तो इसमें हम लिखते है code network semi column अब मैं यहाँ पर loop लगाता हूं सबसे पहले हमारा keyword for और उसके बाद हमने एक variable बनाना है यहाँ पर well दे दो या आपकी मरजी आप कोई भी variable का नाम select कर सकते हैं उसके बाद हमारे पास off keyword आता है और फिर हमारे उस variable का नाम आता है जिसमें हमारी string store है यहाँ पर मैंने str क की है तो मैंने वही लिख है और उसके बाद हमारे पास इसकी body start हो जाती है और इसकी body के अंदर हम print करा रहे होंगे अपने value को तो उसके लिए हम console का use करेंगे console.log और इसके अंदर सबसे पहले मैं लिख देता हूं well equals to और यहाँ पर हम variable का नाम लिख देते हैं well जो कि हमने यहाँ पर use किया इससे terminate करते हैं अच्छाब यहाँ पर देखें यह लूप थोड़ीची different है अब इसके अंदर हमने वह जो i++ किया था एक increment operator था हमने वह भी set नहीं किया हम एक condition set करते थे कि हमारा loop कितनी बार चलेगा हमने वह भी set नहीं किया simple यह उतनी ही बार चलेगा ज सब्सक्राइब करते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि हम इसे use कहा करते हैं या क्या फाइदा इसे use करने का तो इससे हम अपनी स्ट्रिंग का size चेक कर सकते हैं कि किया size है किस तरह से select करते हैं यहाँ पर देखें मुझे एक variable बनाना होगा और उस variable को नाम ले देता हूं size का और शुरू शुरू में उसको value zero assign कर देता हूं और यहाँ पर आके ना इस loop के अंदर आके मैं size पे property set कर देता हूं increment की यह मतलब जितनी बार हमारा loop execute होगा इसके अंदर एक का इजाफा होता जाएगा और जैसे ही loop end होगा तो इसके अंदर वो value होगी जितनी बार हमारा loop execute ह तो आखिर में मैं इसे भी output में show करा देता हूं console का use करते हूं console.log और हम यहाँ पर size सबसे पहले लिखते है size double condition में लिखते है ताके output में वैसा ही नजर आए size equals to और यहाँ पर मैं size variable का नाम लिख देता हूं जिसमें value store है terminate करते हैं अब जैसे refresh करते हैं तो यहाँ पर देखे हमारे पास आखर में 12 वार है हमारी string का size इसे गिनते है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा हमारी जो space थी वो भी उसने count की तो इस तरह से आप किसी भी string का size है वो check कर सकते है ऑफ आवारे वे साथ साषिकल जह का गारी होती है हमारे साथ में, हम किसी वी वैबसायट पर जाते हैं खरकोड कर सकते हैं यह कम से कम आप चाहँ करीसे अंचर सकते हैं अभी फिलहाल हमने object के बारे में नहीं पढ़ा लेकिन आने वाली वीडियो में हम बात करेंगे इसके बारे में अभी फिलहाल मैं आपको सरसरी से बता दू कि object होता क्या है object कोई भी ऐसी चीज हो सकती है जिसकी कुछ अपनी खसुसियात होती है अब किसी student के example लें तो student का name हो गया उसकी age उसका role number तो यह सारी चीज़े उसकी characteristics है तो वो हमारा student जो है वो object है तो for को हम use करके देखते हैं एक object के ऊपर तो पहले एक object create करते है अब यहाँ पर सबसे पहले हम एक object बनाएंगे और उसे नाब दे देते हैं student का उसके बाद जब भी हम किसी object की values लिख रहे होते हैं तो उन्हें हम curly brackets में लिखते हैं तो हम curly brackets का use करेंगे और यहाँ पर सबसे पहले मैं एक उसका attribute लिखता हूँ name और फिर colon का use करना है आपने और फिर यहाँ पर मैं value दे देता हूँ और for example मैं उसके name set कर देता हूँ लतीव और आखिर में आपने comma लगाना है आपने semicolon नहीं लगाना हमारे पास जितनी भी values होती है object की वह separated होती है comma से उसके बाद मैं age बनाता हूँ again colon और उसे age दे देता हूँ 23 फिर आपने comma लगा देना है उसके बाद एक roll number का बनाते है section roll number colon और से roll number कोई भी हम provide कर देते हैं जो आखिर वाले हमारी value होगी ना उसके आखिर में आपने comma use नहीं करना इसे save कर लेते हैं उसके बाद हम अपनी loop use करते हैं for in तो पहले for keyword उसके बाद हमने एक variable बनाना है और यहाँ पर variable का नाम में key set कर देता हूँ again आपकी keyword use करेंगे और यहाँ पर हमने अपने object का name रिखने है विची student उसके बाद हमने क्या करने हमारी जो body है वह start हो जाती है loop की और इसके अंदर हम कुछ ना कुछ output दिखाएंगे और यहाँ पर output में हम key दिखा रहे होते हैं तो हम console का use करेंगे console.log का और यहाँ पर मैं set कर देता हूँ key equals to और यहाँ पर हमने print करा देना key को मतलब output में हमारे पस key की value आएगी save करते हैं यह भी बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर हमारे पास ना कोई increment operator है ना हमारे पास कोई condition है यह खुद बाखुद execute होता रहेगा इसका output देखते हैं यहाँ पर देखें जैसे हमने refresh किया है तो हमारे पास values आ चुकी है अब हमारे पास यह name आया है मतलब हमारे पास दो चीज़े थी ना हमारे object में हमारा एक name है और साथ में उसकी value अब यह जो name है यह हमारी key है और साथ में यह value है age यह भी key है साथ में 23 इसकी value roll number इसकी और साथ में यह उसकी value तो हमारी जो for in loop होती है वो हमें keys provide करती है हमारे object की और फिर keys के जरीए आप वो value भी निकाल सकते हैं किस तरह से इसे देखें simple यहाँ पर मैं थोड़ा सा change कर दूँगा हमें value चाहिए तो मैं यहाँ पर value लिखता हूँ उसके बाद आपने क्या करना होता है आपको जिस object की value चाहिए होती है आप उस object कर नाम लिखते हैं सबसे पहले student था और साथ में large bracket के अंदर आप value set कर देते हैं अब यहाँ पर मैं simple key यूज़ करूगा कि उस key के उपर value कितनी है तो वही key इसमें हम set कर देंगे, save करते हैं इसे अब अगर मैं इसे refresh करूँ तो यहाँ पर देखें मेरी key के साथ में जो value है वो भी यहाँ पर आ रही है तो हम क्या कर सकते हैं for in loop को सिर्फ object के उपर ही use कर सकते हैं तो इस तरह से हमाई जो loops होते हैं JavaScript की वो काम कर रही होती है अब यहाँ पर कुछ questions हमने आपको कराए, कुछ आपने खुद करने है, values को change करने है और देखने के output में क्या change आता है तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं आपसे next video में, तब तक के लिए keep connected and keep coding, thank you